हे गाइस तो मैं अब थोड़ी देर पहली मनोज वाक्षाइड की मुवी जो रम दिक्कार आया है और सच बताऊ यार यार यह मुझे इंट्रस्टिंग लगी लेकिन बहुत ज़ाद अच्छी लगी या नहीं इस पर तो मैं आगे वीडियो में बात करूँगा अगर मैं इसी क चाहनी की कारो तो यह कहानी है दर्सु नाम की आदमी की जो कि अपनी बेटी को लेकर भाग रा है उसकी बेटी तीन मेने की रहती है वो लोग वो किस से भाग रहा है किन बज़ौन से भाग रहा है यही सब हमें इस मूवी में देखन को मिलता है अगर मैं एस पिछे पासं तो personally है मुझे इस movie का screen पे पसंद आए कि जिस तरह से movie start होती है अपनी पूरी situation को establish करती है हमें characters के साथ introduce कर रहा है जाता है बताया जाता है कि characters किस तरह के क्यों भाग रहा है यह आदमी किस तरह से यह police वाला इसके पीछे पढ़ चुका है और फिर क्या कुछ हो रहा है वो सारी चीज़े इतनी इंटरस्टी में में तो लिखी गई है कि हमारे स्टाटी से इस movie में connection मन जाता है हम जानना चाहते है कि वागी क्या होने वाला है और कैसे होने वाला है फिर इस तरह से movie आगे बढ़ती है अपनी पूरी situation को explore करती है वो सारी चीज़े देखने में भी मज़ा आता है कि इन सारी चीज़े को तिने जाद अच्छे लिखा और develop किया गया था में भी काफी सारी problems है अगर में बात करें इस movie के negative points की तो इस movie में story के नाम पे आपको बहुत थिन लाइन story देखने को मिलती है जो कि आप काफी आराम से प्रेट कर पाते है रिप्योश्य देखने को नहीं मिलता आप इस movie के हर इक बीट को इतने आराम से गैस करते हैं कि जब इस movie के climax आता है तो आपको किसी भी तरह कोई भी इंपेक्ट नहीं डाल पाता है यह movie emotional heavy जरूर है लेकिन हाँ कहीं न कहीं आप सारे लोग में ऐसा फिल कर दो कि सारे लोग इस movie की emotions के साथ connect नहीं हो पाएंगे यह movie जो है वह काफी specific audience के लिए बनाई ग अगर अगर यह character जिन्दा होते तो कुछ ऐसी होते हो सच में दोनों ही काम काफी जादा अच्छा है वाकि कि जो supporting cast है वह काम भी मुझे पसना है ना तो बात है direction और editing की direction सच में काफी अच्छा है डिरेक्टर ने इस तरह से पूरी movie को बनाए वो काफी अच्छा है डेपने तो overall मुझे यह movie ठीक ठाक लगी है definitely अगर आप इस movie को एक चांग देते हो तो आपको मज़ा आएगा आप इंगेज कर रहोगे तेकिन हाँ जैसे कि मैंने कहा यह movie कोई masterpiece नहीं है तेकिन हाँ अगर आप एक बार देखोगे तो आप definitely enjoy करोगे तो आपको यह movie देखनी है नही यह आपके उपर है और अगर आप लोगने movie देख लिए तो मुझे comments में जरूरू बताने कि आपको यह movie कैसे लगी बाखी मिल देखले वीडियो में तब तक लिए जैहिंद जै भारत